पाठ सात विशेषण।
ये लो बच्चों, आम खाओ। दादू लाए हैं तुम सबके लिए।
वाह, आम आम तो मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। Thank you दादू।
खाओ खाओ, सब मजे से आम खाओ।
Thank you Dadu thank you.
Thank you Dadu, thank you. चाचू, यह आम तो बहुत मीठा और स्वादिष्ट है।
हाँ, ये बहुत रसीला है।
यह तो बहुत खुशबूदार भी है।
बच्चों, यह दशहरी आम है। यह हरा या पीला होता है।
दादू, इस आम की तो कई विशेषताएँ हैं।
हाँ, और ये सभी शब्द विशेषण हैं।
कौन से शब्द विशेषण है दादू?
मीठा, स्वादिष्ट, रसीला, खुशबूदार, हरा, पीला विशेषण है। संज्ञा अथवा सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्द विशेषण होते हैं और जिसकी विशेषता बताई जाती है उसे कहते हैं विशेष्य।
इसका मतलब दादू आम विशेष्य है।
हाँ, और मीठा, स्वादिष्ट, रसीला, खुशबूदार, दशहरी तथा हरा, पीला इन शब्दों से आम की विशेषता बताई गई है, इसलिए ये सभी शब्द विशेषण हैं। विशेषण चार प्रकार के होते हैं।
कौन कौन से दादू?
भाई, ये बताएँगे तुम्हारे चाचू, मैं तो चला आम खाने।
<laughs> ठीक है, मैं बताता हूँ। विशेषण चार प्रकार के होते हैं। गुणवाचक विशेषण, परिमाणवाचक विशेषण, संख्यावाचक विशेषण और सार्वनामिक या संकेतवाचक विशेषण। गुणवाचक विशेषण संज्ञा या सर्वनाम के गुण, अवगुण, रूप, रंग, दशा, स्थिति, आकार आदि की विशेषता बताते हैं।
वह कैसे चाचू?
जैसे सोनम सुंदर लड़की है। हमारे घर के बाहर एक विशाल वृक्ष है। और देखो, आकाश में काले बादल मंडरा रहे हैं। अब बताओ, सोनम कैसी लड़की है?
सुंदर,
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 वृक्ष कैसा है?
विशाल,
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 और कैसे बादल मंडरा रहे हैं?
काले।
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 हाँ, इन शब्दों से सोनम का गुण, वृक्ष का आकार और बादल का रंग पता चल रहा है ना? इसीलिए ये गुणवाचक विशेषण है। समझ गए?
जी
जी
जी चाचू।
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 दूसरा प्रकार है परिमाणवाचक विशेषण। किसी वस्तु के नाप, माप, तौल की जानकारी देने वाले विशेषण परिमाणवाचक विशेषण कहलाते हैं। जैसे हाँ देखो, यह चादर दो मीटर लंबी है, गमले में मिट्टी थोड़ी है। तुम सबको प्रतिदिन एक लीटर दूध पीना चाहिए। हाँ तो बच्चों, मैंने क्या क्या कहा?
चाचू, आपने कहा चादर दो मीटर लंबी है, गमले में मिट्टी थोड़ी है और हम सबको प्रतिदिन एक लीटर दूध पीना चाहिए।
इन वाक्यों में दो मीटर, थोड़ी और एक लीटर शब्दों से चादर, मिट्टी और दूध का परिमाण पता चल रहा है, इसीलिए ये परिमाणवाचक विशेषण हैं। बच्चों, यह माप तौल निश्चित भी हो सकते हैं और अनिश्चित भी, जैसे थोड़ी, ज्यादा, कम, बहुत आदि।
यानी निश्चित परिमाणवाचक विशेषण और अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण।
हाँ, बिल्कुल सही। ये परिमाणवाचक विशेषण के दो भेद होते हैं। आ गया समझ?
जी चाचू।
जी चाचू।
जी चाचू।
आगे बढ़ते हैं। तीसरे प्रकार का विशेषण है संख्यावाचक विशेषण।
इसमें संख्या बताई जाती है चाचू।
हाँ, जिन वस्तुओं की गिनती हो सकती है उनकी संख्या का बोध करवाने वाले विशेषण संख्यावाचक विशेषण कहलाते हैं। ये संख्याएं निश्चित और अनिश्चित दोनों प्रकार की हो सकती हैं। जैसे चार आम या कुछ आम। कक्षा में तीस छात्र हैं। मेरे पास कुछ रुपए हैं। आ, इन वाक्यों में
चाचू चाचू, मैं बताऊं?
हाँ हाँ बताओ सोनम।
इनमें चार, कुछ और तीस संख्यावाचक विशेषण हैं। मैंने सही बताया चाचू?
हाँ, बिल्कुल सही बताया। अगला विशेषण है सार्वनामिक विशेषण। जो सर्वनाम विशेषण की तरह काम करते हैं उन्हें सार्वनामिक विशेषण कहते हैं। क्या हुआ, नहीं आया समझ? मैं फिर से समझाता हूं। देखो, जब कोई सर्वनाम संज्ञा से पहले आकर विशेषण का काम करे तो उसे सार्वनामिक विशेषण कहते हैं। जैसे ये नई है, है सर्वनाम, और यह मेज नई है हुआ सार्वनामिक विशेषण। इसी तरह वह कौन है, है सर्वनाम, और वह लड़का कौन है, है सार्वनामिक विशेषण। आया समझ?
जी चाचू।
चाचू, क्या कोई विशेषणों की भी विशेषता बताता है?